नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल next9news पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। बात करेंगे महाराष्ट्र में शिवसेना के चुनाव चिन्ह को लेकर मची रार को लेकर। जी हां, शिवसेना का चुनाव चिन्ह आखिर किसका होगा? कपिल सिब्बल जो उद्धव ठाकरे के पक्ष में दलीलें पेश करते नजर आए थे कोर्ट में और लगातार यही बात करते नजर आए थे कि जो शिंदे गुट ने किया है वो सचमुच कहीं ना कहीं कानून को एक तरीके से झुटलाता है और कानून के सभी संविधानों को खंडित कर रहा था। इसी वजह से उन पर कई आरोप लगे और उन्होंने कहा कि सरकार को मान्यता तभी मिलेगी जब ये किसी और पार्टी में चले जाएंगे या अपनी खुद की नई पार्टी बनाकर BJP के साथ गठबंधन करेंगे। शिवसेना का चुनाव चिन्ह इनका नहीं है। इन्होंने अपनी दो, दो तिहाई बहुमत से दल बदल से भले ही अपनी सरकार बनाई, लेकिन शिवसेना का चुनाव चिन्ह इनका नहीं है, इस वहम ना, ना रहें। हमारी बातें आपके शायद राजनीतिक समीकरण से थोड़ी परे जा रही होंगी। हम आपको आर्टिकल के जरिए समझाते हैं। खास एक मीडिया एजेंसी जिसका आर्टिकल आपको दिखाएंगे, तमाम उसमें जो वर्ड्स कहे गए थे कपिल सिब्बल के वो दिखाएंगे, तब आप यकीन करिए कि कैसे कपिल सिब्बल के बयानों ने शिंदे गुट का घमंड उनको पानी पानी कर दिया था उसी कोर्ट के अंदर जब दलीलें उन्होंने पेश की। तो देखिए आप ये खास यहाँ पर आर्टिकल जिस पर उन्होंने साफ दलीलें रखते नजर आए थे। अब सबसे पहले जानकारी, शिंदे उद्धव 27 सितंबर को सुनवाई, यानी कि जो चुनाव चिन्ह है उसकी 27 सितंबर को चुनाव सुनवाई होनी है अयोग्य विधायकों पर। आ, supreme court ने भी कहा कि सभी याचिकाएं साथ सुनेंगे। कपिल सिब्बल भड़के और शिंदे को शिवसेना का निशान मिला तो केस व्यर्थ है, और ये बात उन्होंने साफ कही। और ये दिन बढ़ते दिन बढ़ता जा रहा है केस, लगातार यहाँ पर तारीखों पर तारीख सुनने को मिल रही है। उद्धव गुट के वकील कपिल सिब्बल ने कहा कि विधायकों की अयोग्यता पर सुनवाई होनी है, ऐसे में विधायकों की मांग पर चुनाव आयोग कैसे सुनवाई कर सकती है। सिब्बल ने कहा कि अगर शिंदे को शिवसेना का निशान मिल गया तो सुनवाई व्यर्थ हो जाएगी। कोर्ट में अगली सुनवाई 27 सितंबर को होगी। और इसी के साथ साथ 25 अगस्त को supreme court ने 3 महीने की सुनवाई के बाद केस को संवैधानिक बेंच में ट्रांसफर कर दिया था। शिवसेना का विवाद 20 जून दो, 20 जून से ही शुरू था, जब शिवसेना के नेतृत्व में 20 विधायक सूरत होते हुए गुवाहाटी चले गए थे। इसके बाद शिंदे गुट ने शिवसेना के 55 में से 39 विधायक के साथ होने का दावा किया, जिसके बाद उद्धव ठाकरे ने इस्तीफा दे दिया था। अब यहां पर साफ नजर आ रहा है विधायक अयोग्य घोषित होंगे, एकनाथ सरकार को सत्ता में बने रहने का अधिकार नहीं। ये बात उद्धव गुट कह रहा है। विधायकों ने नियम नहीं तोड़े, उनके पास 15 विधायक नहीं, सरकार में वापसी किस आधार पर, यह भी बात यहां पर उद्धव और शिंदे गुट की दलीलें कह रही हैं। अब पिछली सुनवाई के दौरान मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने कहा था कि हमारे ऊपर अयोग्यता का आरोप गलत लगाया गया है, हम अभी भी शिवसैनिक हैं। उधर supreme court में उद्धव ठाकरे गुट की ओर से कपिल सिब्बल ने कहा था कि शिंदे गुट में जाने वाले विधायक संविधान की 10वीं अनुसूची के तहत अयोग्य से तभी बच सकते हैं अगर वो अलग हुए गुट का किसी अन्य पार्टी विलय कर देते हैं। उन्होंने कहा था कि उनके बचाव का कोई दूसरा रास्ता नहीं। ये तमाम वो तारीखें हैं जिसमें सारे यहां पर 25 जून को डिप्टी स्पीकर ने 16 बागी विधायकों को सदस्यता रद्द करने का नोटिस भेजा। बागी विधायक supreme court पहुंचे, ये शिंदे गुट के ही विधायक हैं। 35 विधायकों के समर्थन प्राप्त लेटर जारी किया था शिंदे ने और अब यहां पर इसमें 39 की गिनती हो चुकी है। फ्लोर टेस्ट हुआ था और फ्लोर टेस्ट में उन्होंने जीत हासिल करी थी और लगातार ये तारीखें जो टलती गई ये आप सभी के सामने लगातार इस बात को लेकर यही सवाल है। और शिवसेना का चुनाव चिन्ह दाव पर लगा हुआ है। तफ्तीश से आपको जानकारी दे दी, बहुत कुछ आपके मन में सवाल थे कि आखिर क्या दलीलें, क्या सुनवाई हो रही है, तो कोर्ट की दलीलों को आपके सामने सामने रख दिया। अब आप तय करें कि शिंदे या उद्धव किसके हाथ में जाना चाहिए शिवसेना का चुनाव चिन्ह। अपनी राय कमेंट सेक्शन में जोर रखिएगा। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम बड़ी खबरों के लिए। बहुत बहुत धन्यवाद।